Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स Class 11th snapshots book का चैप्टर नंबर सेकंड है The Address. आज हम एक Character Sketch यहाँ से देखेंगे मार्गा मिंको का, और ये जो मार्गा मिंको है ये इस चैप्टर की राइटर भी हैं और इसके साथ साथ ये जो स्टोरी है इन्होंने नरेट करी है, क्योंकि ये जो स्टोरी है स्टूडेंट्स ये इनकी लाइफ का एक इंसिडेंट है जिसको उन्होंने हमारे सामने उजागर किया है। मार्गा मिंको एक बड़ी ही फेमस राइटर हैं स्टूडेंट्स, और आज जो हम इनका Character Sketch यहाँ पर देखेंगे वो हम सिर्फ और सिर्फ इस चैप्टर पर बेस्ड देखेंगे कि जितना हम इस चैप्टर से उनको समझ पाए हैं हम उतना ही उनके करेक्टर को आज रिवील यहाँ पर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Marga Minco is a Jewish girl who suffers not only suffered a lot of pain and loss during the war but also lost her beloved mother. कि जो मार्गा मिंको है ये एक ज्यूस गर्ल थी, एक यहूदी लड़की थी जो कि यहूदी धर्म को बिलोंग करती थी और जिन्होंने ना केवल बहुत ज़्यादा पेन को बर्दाश्त किया, सफ़र किया, बल्कि इन्होंने बहुत कुछ खो दिया युद्ध के दौरान। और उन्हीं में से एक थी इनकी प्यारी माँ, कि युद्ध के दौरान इन्होंने अपनी प्यारी माँ को खो दिया और ये उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। It was a time of the Second World War. और ये जो समय था ये कौन सा समय था स्टूडेंट्स? ये समय था सेकेंड वर्ल्ड वॉर का। Holland was fighting for its freedom. Holland जो था अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ रहा था और हॉलैंड से ये दोनों बिलोंग करती थी, मार्गा मिंको और इनकी mother. Marga joined the army and her mother was alone at home. अब जो मार्गा है उन्होंने आर्मी को ज्वाइन कर लिया और पीछे घर पर अकेली उनकी माँ रह गई। At that time the Jewish families were being killed in the war. और ये वो समय था स्टूडेंट्स कि जबकि हॉलैंड में जो जूइश फैमिलीज थी यानी कि जो यहूदी परिवार थे उनको मारा जा रहा था, उनकी चीज़ों को लूटा जा रहा था और पूरे के पूरे परिवार जो है भागने पर मजबूर थे। When Marga came back to her home during the war, और जब मार्गा जो है लड़ाई के दौरान ही अपने घर वापस आई, she noticed her mother giving away her valuables to an old acquaintance Mrs Darling. और तब उन्होंने क्या नोटिस किया कि जो उनकी माँ है अपने घर का जो कीमती सामान है एक अपनी पुरानी परिचित मिसेस डार्लिंग को दे रही हैं। Mrs Darling promised her that she will give away all valuables after the war. और जो मिसेस डार्लिंग थी उन्होंने उनकी माँ को ये प्रॉमिस किया था कि जब लड़ाई ख़त्म हो जाएगी तो ये जितना भी कीमती सामान है वो उनको वो वापस कर देंगी। तो मिसेस डार्लिंग ने मिसेस एस को, और मिसेस एस कौन है स्टूडेंट्स? मार्गा मिंको की मदर हैं। तो मिसेस डार्लिंग ने उनको कहा था कि लड़ाई के दौरान आपका कीमती सामान लूट लिया जाएगा, तो बेहतर है कि आप इसे मुझे दे दो, मैं इसे सेफ रखूँगी और जब लड़ाई ख़त्म हो जाएगी तो आप मुझसे ये वापस ले सकते हैं।
Her mother died during the war and she was left alone in this world. अब, अब लड़ाई के दौरान ही क्या होता है स्टूडेंट्स कि इनकी माँ की डेथ हो जाती है और वो इस पूरी दुनिया में अकेली रह जाती हैं। She was a brave and courageous girl who faced the challenges of a lonely life after the war is over. और ये एक ऐसी बहादुर और साहसी लड़की थी कि जिन्होंने बहुत सारे चैलेंज को फेस किया जो कि अकेले जीवन में हर इंसान फेस करता है। और जब लड़ाई ख़त्म हो गई तो उन्होंने पूरे साहस के साथ, पूरी बहादुरी के साथ अकेले इन सारे चैलेंजेस को फेस करते हुए अपनी लाइफ को बिताया। Marga loved her mother very much, so she attached to her mother's things. अब जो मार्गा है वो अपनी माँ को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, तो इसी वजह से वो अपनी माँ की उन चीज़ों के साथ भी बहुत ज़्यादा अटैच थी। When she return to her home city after the end of the war, she decided to go to the Mrs Darling's to collect her mother's memorable valuables. और जब लड़ाई ख़त्म हो गई और लड़ाई ख़त्म होने के बाद वो वापस अपने होम सिटी में आई तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो मिसेस डार्लिंग के घर जाएँगी और अपनी माँ का जितना भी यादगार वैल्यूबल्स है, कीमती सामान है, उसको वो वापस लेकर आएँगी, क्योंकि ये जो सारा ही सामान था स्टूडेंट्स, इससे उनकी माँ की यादें जुड़ी हुई थी। When Marga went to the house of Mrs. Darling, she was wearing her mother's green knitted cardigan. और जब मार्गा मिसेस डार्लिंग के घर पर गई तो उन्होंने क्या देखा कि उन्होंने उसकी माँ का ग्रीन कलर का जो कार्डिगन था, वूलन का कार्डिगन था, उसको उन्होंने पहना हुआ था। She came to know that the Mrs Darling was using her mother's valuables. और वो इसी चीज़ से इस बात को जान गई कि मिसेस डार्लिंग जो है उनकी माँ के कीमती सामान को यूज़ कर रही हैं। अगर उन्होंने उनके ग्रीन निटेड कार्डिगन को पहना हुआ है तो इट मीन्स कि वो सारी ही चीज़ों को अपने घर में यूज़ कर रही हैं। Mrs Darling treated her very badly. अब मिसेस डार्लिंग जो है उन्होंने उनके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया। She refused to recognise her and return her through the door. अब उन्होंने उसे पहचानने से भी इनकार कर दिया और उसको दरवाजे से ही वापस लौटा दिया। Marga was a very patient and gentle lady. लेकिन जो मार्गा थी वो बहुत ही धैर्यवान और बहुत ही सभ्य लेडी थी। She knew what to talk about on any occasions. और उन्हें ये बहुत अच्छे तरीके से पता था कि किसी भी ओकेजन पर, किसी भी अवसर पर किस तरीके से बात करनी चाहिए, कितना तो बोलना चाहिए और कितना नहीं बोलना चाहिए। To prove this point we would like to give an example here. और अपने इस पॉइंट को प्रूव करने के लिए हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देंगे कि वो बहुत ही सभ्य लेडी थी और धैर्यवान लेडी थी। Second time when Marga went to Darling's house in the absence of her, she met the daughter of her. और सेकेंड टाइम में जब मार्गा मिसेस डार्लिंग के घर गई तो उस वक्त मिसेस डार्लिंग घर पर नहीं थी और उस वक्त वो उनसे किससे मिली, तो उस वक्त वो किससे मिलती हैं स्टूडेंट्स, वो मिसेस डार्लिंग की डॉटर से वहाँ पर मिलती हैं।
Her daughter didn't know that her mother was a greedy woman. अब जो उनकी बेटी है वो ये नहीं जानती थी कि जो उनकी माँ है वो बहुत ही एक लालची लेडी है। And took away all the valuables from the Marga's house. और ये जितना भी कीमती सामान उनके घर पर रखा हुआ है जिसको कि वो लोग यूज़ करते हैं, ये सारा कीमती सामान एक्चुअली में वो मार्गा के घर से ही लेकर आई थी। She had cheated them. और उनकी माँ ने उनको चीट किया है। तो उनकी बेटी जो है ये बिल्कुल भी नहीं जानती थी, तो मिसेस डार्लिंग ने अपनी बेटी से सारी चीज़ें छुपाई थी। Marga didn't tell this to Mrs Darling's daughter and she quietly went back from their house. अब मार्गा ने ये चीज़ें बिल्कुल भी मिसेस डार्लिंग की बेटी को नहीं बताई, उनकी माँ की असलियत उनसे छुपा कर रखी और वो चुपचाप उनके घर से वापस आ गई। तो ये जो चीज़ है यही चीज़ प्रूव करती है स्टूडेंट्स कि वो कितनी धैर्यवान और कितनी सभ्य लेडी थी। Mrs. Darling's cold, indifferent and discouraging behaviour further depresses her. अब मिसेस डार्लिंग ने जो उनके साथ बहुत ही ज़्यादा ठंडा और बहुत ही ज़्यादा असभ्य और उनको निराश करने वाला जो बिहेव किया था, तो इससे वो और ज़्यादा डिप्रेस हो जाती हैं। She had already suffered many losses including the terrible loss of her dear mother. और वो पहले ही युद्ध के दौरान बहुत ज़्यादा नुकसान उठा चुकी थी और इसमें जो उन्होंने अपनी अपनी प्यारी माँ को खोया था, वो जो नुकसान उन्होंने उठाया था उसकी तो कोई भरपाई भी नहीं थी। Finally she decided to leave her mother's things and forget them forever. और फाइनली वो ये डिसाइड कर लेती हैं कि वो अपनी माँ की इन सारी चीज़ों को यहीं पर छोड़ देंगी और उसे हमेशा के लिए भूल जाएंगी। As the things will evoke her mother's memories more often and make her more miserable. क्योंकि होना क्या था कि अगर वो चीज़ें यहाँ से ले भी जाती तो ये उनकी माँ की यादों को ताज़ा करती और जिससे कि उनको और भी ज़्यादा दुखदाई परिस्थितियों का सामना करना पड़ता। तो यही सोचकर वो ये सोच लेती हैं कि ये सारी चीज़ें उन्होंने मिसेस डार्लिंग के घर पर ही छोड़ देना है, इसको अपने साथ वापस लेकर नहीं जाना। On the other hand, these precious things were also associated with memories of a greedy woman whom her mother trusted too much. और दूसरी तरफ अब ये जितनी भी जो कीमती चीज़ें थी इनके साथ एक लालची महिला की यादें भी जुड़ चुकी थी जिस पर कि उसकी माँ ने बहुत ज़्यादा विश्वास किया था। She betrayed her mother and that is why Marga could never forgive the Mrs Darling. और इसने क्या था कि इसकी माँ को धोखा दिया था और इसी वजह से अब जो मार्गा है अब मिसेस डार्लिंग को कभी भी माफ़ नहीं कर सकती थी। तो उन्होंने यही सोचा कि अगर वो ये चीज़ें यहाँ से ले जाएंगी तो क्योंकि ये चीज़ें मिसेस डार्लिंग जो है यूज़ कर रही हैं तो इन सारी चीज़ों पर अब मिसेस डार्लिंग की भी छाप पड़ चुकी है। जब वो इन चीज़ों को देखेंगी तो उन्हें अपनी माँ के साथ साथ मिसेस डार्लिंग भी याद आएंगी और ये वही मिसेस डार्लिंग है जिन्होंने उनकी माँ को धोखा दिया और वो ऐसी लालची महिला को याद नहीं करना चाहती थी। तो यही सोच के उन्होंने डिसाइड कर लिया कि वो चीज़ें यहाँ छोड़ देंगी। तो स्टूडेंट्स ये था Character Sketch Marga Minco का। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा।
वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.